एवनन्यूजइंडिया, हर खबर सच्चाई के साथ।
अंसारी साहब, हाल ही में देश के पांच राज्यों के जो चुनाव नतीजे आए हैं, आप किस नजरिए से देखते हैं?
हाल ही में जो चुनाव हुए हैं और उनका जो नतीजा सामने हमारे आया है, ये खुली तौर पर फिर, फिरका परस्त की जीत है और जो सेकुलर कदम भरने वाले हैं उनके मुंह पर तमाचा है, यानी कि सेकुलर दल कहलाने वालों के मुंह पर तमाचा है। क्योंकि ये देखने को मिला है आज जितने भी सेकुलर जो दम भरते हैं कि धर्मनिरपेक्ष की हम रक्षा करेंगे, संविधान की रक्षा करेंगे, गंगा जमुनी की तहजीब की रक्षा करेंगे, वो भाजपा को रोकने में असफल रहे हैं। और सबसे ख़ास बात यह है कि इन सभी पार्टियों के जो मुखिया हैं वो हिंदू समाज के हैं और हिंदू समाज में ही अपना विश्वास खोते जा रहे हैं।
आप कहते हैं कि ये हिंदू समाज में विश्वास खोते जा रहे हैं, तो यूपी से सपा और उत्तराखंड में जो congress को इतनी सीटें मिली हैं वो क्या है?
बिल्कुल आपने सही कहा है, लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि यूपी के अंदर समाजवादी पार्टी के लिए मुसलमानों ने एक साथ मिलकर बगैर किसी जाति धर्म के, किसी बगैर भेदभाव के उन तमाम प्रत्याशियों को, समाजवादी पार्टी प्रत्याशियों को वोट दिया है जो सपा से थे। और ख़ास बात यह है कि जहां पर मुस्लिम तादाद ज़्यादा थी, जैसे मुरादाबाद और रामपुर ज़िले की बात हम आपसे करते हैं कि वहां पर समाजवादी पार्टी ने अपना झंडा भी फहराया है। लेकिन अन्य जगह पर आप देखें तो हर जगह समाजवादी पार्टी को मुसलमानों ने ही वोट दिया है और उसी के दम पर ये इतना रिजल्ट सामने आया है।
तो क्या यूपी में जो सीटें मिली हैं सपा को, वो सिर्फ मुसलमानों की वजह से मिली हैं?
हम ये तो नहीं कहते कि मतलब सारी की सारी सीटें मुसलमानों की वजह से ही मिली हैं, लेकिन इतना ज़रूर है कि हर सीट के अंदर मुसलमानों का एक बहुत बड़ा योगदान रहा है।
मुसलमानों को सपा से इतना लगाव क्यों और भाजपा से ऐसा क्या दुश्मनी है?
ये आपने बिल्कुल सही कहा। देखिए, हम पिछले कुछ सालों से देखते चले आ रहे हैं कि जिस तरह से भाजपा सरकार मुसलमानों पर अत्याचार करती जा रही है, जुल्म सितम ढा रही है और मुसलमानों के मजहबी जज्बात को ठेस पहुंचा रही है, ऐसी पोजीशन में जहां पर सेकुलर दल हैं वो कम से कम लोकतंत्र और संविधान की बात कर रहे हैं। रहा सवाल ये कि हमने पिछला जब रिकॉर्ड देखा तो मायावती का आप रिकॉर्ड उठाकर देखिए कि इनका हमेशा से भाजपा से लगाव रहा, भाजपा प्रेम रहा और वक्त आने पर इन्होंने भाजपा का ही साथ दिया है, भले ही ये मुसलमानों के वोट हासिल करती रही हैं। दूसरी तरफ अगर देखिए, हालांकि समाजवादी पार्टी की भी मैं बात करता हूं तो इन्होंने भी कोई ऐसा कोई काम खास नहीं किया। जैसे कि मैं बताऊं कि इतने जुल्म होने के बावजूद समाजवादी पार्टी ने भी कोई मुसलमानों के लिए आवाज़ नहीं उठाई। दूसरी तरफ अब अब देखते हैं कि ओवैसी साहब की बात करते हैं, इसके बावजूद ओवैसी साहब ने भले ही आवाज़ उठाई मुसलमानों की, मगर यहाँ की जनता ने सिर्फ इस वजह से ओवैसी साहब को नकार दिया कि उनके ऊपर ये एक इल्ज़ाम लगता कि ये फ़िरका परस्त लोग हैं और मजहब में बह गए। अगर वो कहीं इस तरह का होता तो शायद सपा का आज हाल यूपी में भी वैसा ही होता जैसे कि बसपा का हो गया। congress का हाल तो आप देख ही रहे हैं। लिहाजा इन सब पोजीशनों को देखते हुए भारतीय लोकतंत्र को बचाने के लिए, संविधान की हिफाजत के लिए, गंगा जमुनी तहजीब की हिफाजत के लिए मुसलमानों ने इस बार एक मुश्त फैसला समाजवादी पार्टी को जिताने के लिए किया।
बसपा सुप्रीमो मायावती ने बसपा की हार का ठीकरा मुसलमानों पर फोड़ा है, क्या यह सही है?
देखिए, बसपा की सुप्रीमो मायावती, इनके पिछले इतिहास को सभी लोग अच्छी तरह से जानते हैं और मुसलमान भी अब जागरूक हो चुका है। बसपा के बारे में आपको बताना चाहता हूं कि मुसलमानों को वोट लेने के बावजूद बसपा ने हुकूमत भी की और हुकूमत करने के बाद भाजपा से भी हाथ मिलाया और साथ ही मुसलमान जो ऐतिहासिक नाम शहरों के और तंजीमों के थे उनको बदलने का, उनको परिवर्तन करने का काम, यानी कि मुसलमानों की पहचान मिटाने का काम अगर देखा जाए तो ये जो है बसपा ने ही शुरू किया था। तो इस तरह से मायावती जी का ये आरोप कि मुसलमानों ने मतलब साथ नहीं दिया, ये सरासर गलत है।
शिवसेना नेता संजय राउत ने यूपी में सपा की हार का कारण मायावती और ओवैसी को मानते हुए तंज कसा और इन्हें भारत रत्न देने की मांग की, क्या कहेंगे आप?
देखिए, संजय राउत जी को यह मालूम होना चाहिए कि अगर यूपी के अंदर समाजवादी पार्टी को जो सीटें मिली हैं, इस बार कोई नकार नहीं सकता कि मुसलमानों का बहुत बड़ा हाथ रहा। और जहां तक मायावती की बात है, मैं ये बात सही मानता हूं कि मायावती ने सपा को हराने का काम किया। और आपने देख लिया, उन्होंने खुद कहा है कि जब मुसलमान समाजवादी पार्टी की तरफ चले गए तो हमने मतलब अपना जो कैडर बोर्ड था, अपने सजातीय बोर्ड जो है वो भाजपा की तरफ ट्रांसफ़र करा दिया। और हमने मुसलमानों को उन्होंने धमकी भी दी है कि उन्होंने अच्छा नहीं किया। दूसरी बात उन्होंने कहा मायावती ने कि साहब हमने 80 सीटें मुसलमानों को दी, तो हम आपको ये बताना चाहते हैं कि बसपा ने 80 सीटें मुसलमानों को वहीं वहीं पर दी जहां पर समाजवादी प्रत्याशी का समाजवादी का प्रत्याशी मजबूत हालत में था, या जहां पर मुस्लिम कैंडिडेट मजबूत हालत में था वहां पर मुस्लिम कैंडिडेट उतारा। तो एक तरह से अपरोक्ष रूप से भाजपा को जिताने के लिए दिया, ना कि मतलब मुसलमानों को आगे बढ़ाने के लिए। तो मैं ये कहता हूं कि मायावती के बारे में अगर संजय राव जी ये बात कहते हैं तो वो सही है, लेकिन जहां तक ओवैसी जी की बात है तो मैं संजय राव जी से ये कहना चाहता हूं कि ओवैसी जी का इस इलेक्शन में यूपी के यूपी में समाजवादी पार्टी पर इतना बड़ा एहसान है जो कभी नहीं उतार सकते कि ये उनका अधिकार है, उनको संविधान ने अधिकार दिया है, उन्होंने अपने प्रत्याशी उतारे और प्रत्याशी उतारने के बाद उन्होंने जब देखा, माहौल को देखा कि यहाँ पर अगर वोट बट गया तो समाजवादी पार्टी का नुकसान होगा और हमारे भी ज़्यादा कैंडिडेट नहीं, तो ऐसी हालत में वो खामोश पड़ गए, उन्होंने मुस्लिम कैडर नहीं खेला, इसलिए उन्होंने एक तरह से समाजवादी पार्टी को जिताने का काम किया, ये एहसान किया है। इसके बावजूद अगर कोई उन पर लांछन लगाए तो ये सब सिर्फ एक गंदी जहनीत ही कही जा सकती है। और मैं समझता हूँ कि अगर ओवैसी जी की तरह सोच अगर आने लगे तो शायद सपा का रिजल्ट ही अलग होता। और जहाँ तक उन्होंने एक तंज कसा है कि इनको भारत रत्न मिलना चाहिए, तो भारत संजय जी, संजय राउत जी, आपको मैं ये बताना चाहता हूं कि 1917 में महात्मा गांधी की जान बचाने वाले बटक मियां अंसारी जैसे एक गरीब आदमी को इतिहास ने भुला दिया, देश ने भुला दिया, कौन जानता है उन्हें, आपको मालूम है। दूसरी तरफ भारत रत्न तो दूर की बात, उन्हें छोटा से सम्मान नहीं दिया। और आज आप कह रहे हैं ओवैसी जी को भारत रत्न दिलाएंगे, आप क्या दिलाएंगे जब इतिहास, मुसलमानों के इतिहास को मिटाया जा रहा है। और हाँ, ये जरूर मुमकिन है कि आने वाले टाइम में गांधी जी के हत्यारे नाथूराम गोडसे को भारत रत्न दे दिया जाए।
अंसारी साहब, बरेली जिले के चुनाव परिणाम को आप किस नजरिए से देखते हैं?
देखिए, बरेली जिले में नौ विधानसभा सीट विधानसभाएं हैं और इन नौ विधानसभा सीटों में छः पर हिंदू प्रत्याशी थे और तीन पर मुस्लिम प्रत्याशी थे। आप एक एक का निरीक्षण कर लें, देख लें, सर्वे करा लें, मुसलमानों ने नौ सीटों पर बराबर से एक मुश्त होकर अपना वोट दिया। लेकिन और जहां पर मुसलमानों की तादाद कुछ सही थी या ना सही थी, फिर भी तीन मुस्लिम प्रत्याशी में से दो ने समाजवादी पार्टी की लाज रख ली, इज्जत बचा ली, जबकि छह प्रत्याशी जो हिंदू समाज से थे उनमें बरेली कैंट और बिथरी और नवाबगंज की ऐसे सीटें थीं जो जीतने के कगार पर थीं। लेकिन बड़े दुख के साथ कहना पड़ता है कि इन सीटों पर इन प्रत्याशियों के सजातीय वोटों ने ही इन, इनको वोट नहीं दिया और समाजवादी पार्टी को हरा हरा दिया।
अंसारी साहब, लास्ट सवाल मेरा और है, यूपी में सपा विपक्ष में है और भाजपा निशाने पर सिर्फ मुस्लिम है, ऐसे हालात में आप जो है क्या समझते हैं?
जी। जी। <clears throat> ये बहुत ही गौर फिक्र, फिक्र की बात है कि आज हकीकत ये है कि हिंदुस्तान के अंदर <clears throat> इन फिरका परस्त ताकतों के निशाने पर, भाजपा आरएसएस के उनके संगठनों के निशाने पर सिर्फ मुस्लिम और मुस्लिम समाज है। और आज यूपी के अंदर विपक्ष में समाजवादी पार्टी है, उसकी बड़ी जिम्मेदारी बनती है। लेकिन हमको ये देखना पड़ेगा कि आने वाले टाइम में समाजवादी पार्टी या दूसरे सेकुलर दल इस पर क्या मतलब वो एक्शन लेते हैं, और क्योंकि पिछले हम देख चुके हैं कि ज़्यादा बेहतर नहीं रहा। अगर ऐसा होता है तो जिस तरह से इस चुनाव में मुसलमानों ने अपना सियासी शऊर को दिखाते हुए एक इकजहती का मतलब वो सबूत दिया और समाजवादी पार्टी को कम से कम विपक्ष में बैठा दिया, अगर इसी तरह से मुसलमानों की आवाज़ को ना सुनी जाए तो लोकतंत्र की रक्षा के, गंगा जमुनी तहजीब को बचाने के लिए मुसलमानों को अपनी क़यादत खड़ी करनी पड़ेगी। जब हम दूसरे लोगों पर भरोसा कर सकते हैं, उनको हुकूमत पर मतलब काबिज करा सकते हैं, क्या हम अपने लोगों पर भरोसा नहीं कर सकते हैं? ये सोचने की बात है। आगे आने वाले टाइम में अगर यही तरह जिस तरह से जुल्म सितम हो रहे होते रहे तो मुसलमानों को सोचना पड़ेगा। और ये आपसी फ़िरका, मसलक, मरकज़ और खानकाही, इस तरह के जो आपसी विवाद हैं, जो हमारे आपस में उनके इख्तलाफात हैं, इनको दूर करते हुए मुत्तहिद होने की ज़रूरत है। अब वक्त आ गया है, हमें मुत्तहिद मुत्तहिद होकर अपनी क़यादत को मजबूत करना पड़ेगा, वरना ऐसा ही चलता रहेगा। मैं तो बस इसके साथ मैं आपको बता दूं कि देखिए, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा था, मैं इस ये बात इस वजह से कह रहा हूँ कि घबराने की कोई बात नहीं, मुसलमान कभी हिम्मत नहीं हारता, ना कभी मुश्किल में घबराता है। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा था कि देखिए, मैं परवाह नहीं करता, चाहे मैं मालदारी की हालत में या के फ़ुकरे की हालत में हूँ, मैं सुबह नहीं करता, क्योंकि मैं नहीं जानता कि अल्लाह किस हालत में में मतलब मुझे पसंद करता है। दूसरी बात ये, इज़्ज़त और ज़िल्लत अल्लाह के हाथ में है, किसी बंदे के हाथ में नहीं है। वो जिससे चाहे मुल्क को ले सकता है, जिससे चाहे मुल्क वापस कर सकता है। लिहाजा हमें अपनी ईमान को दुरुस्त रखते हुए आपस में मोहब्बत और भाईचारा बनाने की ज़रूरत है। जिस तरह से कि मदीने के अंसर अंदर मुहाजिरीन और अंसार के बीच नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आपस में भाईचारा कायम करा करके मतलब एक मिसाल खड़ी की और अंसार ने जो मदद की हमें उसी तरह से आगे बढ़ते हुए, जैसे कि आज इस्लाम दुनिया में फैला हुआ है और ताकत कम नहीं होगी, घबराने की कोई बात नहीं है। अपने ईमान को दुरुस्त रखें, मुत्तहिद होकर जब चलते रहेंगे तो कोई हमें हमारे हमको कमज़ोर नहीं कर सकता है। मैं अपनी बात आपसे एक शेर के साथ ख़त्म करना चाहता हूँ। आसमां जलती ज़मीं पर नहीं आने वाला, आसमां जलती ज़मीं पर नहीं आने वाला, अब कोई और पैगंबर नहीं आने वाला। प्यास कहती है चलो रेत निचोड़ी जाए और अपने हिस्से में समुंदर नहीं आने वाला। ऐ मुसलमानों सुनो, जब पुकारोगे तो सहने हरम आएंगे, पर उड़ाते हुए नुसरत के अलम आएंगे, पर उड़ाते हुए नुसरत के अलम आएंगे। अब अबाबील के अंदाज में हम आएंगे, ये अलग बात है कि तादाद में कम आएंगे। इसी के साथ मैं अपनी बात ख़त्म करता हूँ। मैं यही संदेश देना चाह रहा हूँ कि मोहब्बत, इत्तेफाक, इत्तेहाद और अपनी ईमान को बरकरार रखते हुए आपस में भाईचारा बनाए रखिए और किसी फ़िरका परस्त ताकत से या किसी दुनिया की किसी ताकत से घबराने की बात नहीं, इंशाअल्लाह।
एवन न्यूज इंडिया, हर खबर सच्चाई के साथ।